Modi साहब के सरकार आने के बाद, बीजेपी का सरकार आने के बाद तुरंत जितने भी जो फॉरवर्ड एरियाज में जो पोस्ट, इंपॉर्टेंट सेंसिटिव पोस्ट जहाँ है, तुरंत वहां पे एक पूरा full fledged battalion, commanding officer full colonel, उसको वहां पे बैठा के पूरे उसका अंदर में लगभग 1000 फौज जो होता है, सब लोग 16,000 फीट में तैनात है।
9 दिसंबर को अरुणाचल प्रदेश के tawang सेक्टर में LAC पर भारत और चीन के जवानों के बीच हुई झड़प को लेकर मुख्यमंत्री pema khandu ने भारतीय सेना की तारीफ की है। खांडू ने कहा कि घुसपैठ की कोशिश कर रहे चीनी सैनिकों को भारतीय सेना की तैनाती ने हैरत में डाल दिया। अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री pema khandu ने कहा कि भारतीय सेना tawang सेक्टर में हुई झड़प में चीनी सैनिकों को भारतीय इलाके से बाहर खदेड़ने में कामयाब रही। फिलहाल मामला सुलझा लिया गया है। मुख्यमंत्री खांडू ने आगे कहा कि अरुणाचल प्रदेश तिब्बत के साथ सीमा साझा करता है और वास्तविक नियंत्रण रेखा यानी LAC की सुरक्षा करना हमारी नैतिक जिम्मेदारी है। 1962 की स्थिति मौजूदा स्थिति से बहुत अलग थी। अब बुनियादी ढांचा विकसित कर लिया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तारीफ करते हुए pema khandu ने कहा कि पिछले 8 सालों में विकास न केवल सीमावर्ती इलाकों में बल्कि नॉर्थ ईस्ट के अन्य क्षेत्रों में भी स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है। पीएम मोदी के नेतृत्व में बुनियादी ढांचे और कनेक्टिविटी को बढ़ाया गया है। अरुणाचल प्रदेश भूटान, तिब्बत और म्यांमार के साथ सीमाएं साझा करता है। हम तिब्बत के साथ सबसे लंबी सीमा साझा करते हैं और हमारे पास LAC पर बड़ी संख्या में सैन्य कर्मी तैनात हैं। सीएम खांडू ने आगे कहा कि 1962 में भारत बैकफुट पर रहता था और उसकी रणनीति अलग थी। अब हमारे पास अपने सीमा के इलाकों को विकसित करने और उनकी सुरक्षा करने की रणनीति है। आपको बता दें कि 9 दिसंबर को अरुणाचल प्रदेश के tawang सेक्टर में भारतीय और चीनी सैनिकों का आमना सामना हुआ। इस आमने सामने की लड़ाई में दोनों पक्षों के कुछ कर्मियों को मामूली चोटें भी आईं। PLA के सैनिकों ने 9 दिसंबर को अरुणाचल प्रदेश के tawang सेक्टर में LAC से संपर्क किया, जिसका भारतीय सैनिकों ने मजबूती से मुकाबला किया। वहीं tawang सेक्टर पर भारत और चीनी सैनिकों के बीच संघर्ष को लेकर अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री pema khandu ने सरदार पटेल की तारीफ करते हुए देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल Nehru को दोषी ठहराया।
tawang को भी जुड़ने का जो आइडिया जो था किसी का नहीं था, केवल सरदार पटेल का ही आइडिया था ये। तो उन्होंने दी then governor उस वक्त में अरुणाचल प्रदेश का नामकरण भी नहीं हुआ था, उस वक्त में नेफा के नाम से जानता था, नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी। तो दी हमारा एडमिनिस्ट्रेशन आसाम के अंदर में था उस वक्त पर। तो दी then governor स्वर्गीय अपना दौलत राम जी था, तो उनको कहा कि अभी tawang को जाके 1914 का शिमला एग्रीमेंट को इन टोटो वहां पे जाके आप लोग बॉर्डर में जाके अपना झंडा तिरंगा लहरा के आओ। तो the then governor of Assam ने अकॉर्डिंगली एक ऑफिसर को चुना, उसका नाम है मेजर बॉब कटिंग, एक तंगखुल नागा है बॉब कटिंग। तो मेजर बॉब कटिंग को बुलाया, उनको बताया कि tawang जो है उनको जाके हम लोग को 1914 एग्रीमेंट का मुताबिक हम लोगों को लेना चाहिए। तो 2 महीना लगा आसाम तेजपुर से tawang पहुंचने के लिए, 2 महीना का तैयारी। इसके बाद चल के वहां पे रोड तो था नहीं उस वक्त में, तो चलते चलते वहां पे चला गया। वहां जाके tawang पहुंचने के बाद में फिर मेजर बॉब कटिंग मैसेज भेजा गवर्नर साहब को कि मैं tawang पहुंच गया है और tawang में अभी झंडा लहराने का हमें परमिशन दीजिए। तो फर्दर गवर्नर ऑफ आसाम ने भेजा केंद्र सरकार को। उस वक्त में अनफॉर्चुनेटली सरदार पटेल का वो देहांत हो चुका था। तो उस वक्त में का जो प्रधानमंत्री, उन्होंने कहा कि इस जगह को लेके करना क्या है हम लोगों को। तो फिर गवर्नर साहब फर्दर फिर उस चीज को कम्युनिकेट कर नहीं पाया। तो मेजर बॉब कटिंग ने किसी का कमांड के बिना उन्होंने झंडा लहरा के आया। तो this are the chapters which we have lost in times.
उन्होंने कहा कि ये उस वक्त की बात है जब 1949 के शिमला समझौते के तहत tawang पर तिरंगा लहराया जाना था। पूरा दस्ता तत्कालीन जनरल बॉम खटिंग के नेतृत्व में 2 महीने की यात्रा करके tawang पहुंचा, लेकिन ऐन वक्त पर पंडित Nehru मुकर गए और उन्होंने tawang पर तिरंगा लहराने का कोई आदेश देने से इनकार कर दिया। pema khandu ने कहा कि जब major Bom Khating Tawang sector पहुंचे और तिरंगा लहराने के लिए परमिशन मांगी तो राज्यपाल ने तत्कालीन प्रधानमंत्री Nehru से संपर्क किया, क्योंकि उस समय तक सरदार पटेल की मृत्यु हो चुकी थी। लेकिन Nehru का कहना था कि इस जगह पर हम क्या करेंगे, ये इतिहास के वो अध्याय हैं जो समय के साथ खो गए हैं। Video desk, Amar Ujala.com।
Download करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।